हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ पायल और आपका स्वागत है मेरे चैनल masala zaika में। सब्सक्राइब करें masala zaika को और बेल आइकन को दबाकर ऑल पे क्लिक करें ताकि मेरे वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आज हम बनाएंगे मटन फैट के साथ kathal ki sabji. ये रेसिपी खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। आप इसे लंच में या फिर डिनर में रोटी या फिर चावल के साथ बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। तो फिर चलिए आज की इस मटन फैट के साथ kathal ki sabji की रेसिपी को हम शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ के kathal को छोटे टुकड़ों में काटकर अच्छी तरीके से साफ करके धो लिया है और इसको अभी हम 80% कुक करेंगे। तो इसके लिए हमने यहाँ पर एक प्रेशर कुकर ले लिया है और इसमें भी हम डालेंगे 1 कप पानी और इसमें भी हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और छोटे टुकड़ों में कटे हुए kathal को डाल देंगे। तो हमें पानी थोड़ा सा कम लग रहा है तो हम इसमें और आधा कप पानी डाल रहे हैं और प्रेशर कुकर के ढक्कन को अभी हम लगा देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे 2 सीटी डालकर पका लेंगे। और 2 सीटी आने के बाद हम प्रेशर कुकर को ठंडा कर लेंगे, उसके बाद हम उसको खोलेंगे। तो प्रेशर कुकर में 2 सीटी आ चुके हैं और प्रेशर कुकर भी ठंडा हो चुका है और अभी हम इसका ढक्कन खोल लेंगे। तो आप देख सकते हैं जो हमारा kathal है वो थोड़ा थोड़ा पक चुका है और अभी हम इसमें से पानी को अलग कर देंगे और इस kathal को एक बोल में निकाल कर रख देंगे। और अभी हम ग्रेवी के लिए पेस्ट बनाएंगे। तो हमने यहाँ पर 2 प्याज को टुकड़ों में काट लिया है, एक टमाटर लिया है उसको भी टुकड़ों में काट लिया है, 12 से 15 लहसुन की कलियां लिया है, 2 इंच अदरक को टुकड़ों में काट लिया है और 3 से 4 यहाँ पर हमने हरी मिर्च लिया है। इन सारी चीज़ों को अभी हम एक पेस्ट बनाएंगे और उसको साइड में रख देंगे। और अभी हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डाल देंगे 3 बड़े चम्मच सरसों का तेल। हमने यहाँ पर सरसों का तेल डाला है, अगर आप चाहें तो इसको वाइट ऑयल में भी बना सकते हैं। और तेल को अच्छी तरीके से अभी हम गरम कर लेंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे छोटे टुकड़ों में कटे हुए आलू। और इस आलू को अभी हमें मीडियम फ्लेम पे हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। अगर आप चाहें तो आप आलू को स्किप भी कर सकते हैं और आलू का प्रोपोर्शन आप अपने हिसाब से कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। तो आलू हमारे यहाँ पर गोल्डन ब्राउन होके फ्राई हो चुके हैं और अभी हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे।
और सेम तेल को थोड़ा सा गरम कर लेंगे और उसमें अभी हम डालेंगे 2 तेज़पत्ता, आधा छोटा चम्मच जीरा और इन्हें हल्का सा फ्राई करने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे स्लाइस किए हुए 2 प्याज। प्याज को अभी हमें मीडियम फ्लेम पे हल्का गोल्डन ब्राउन करके फ्राई कर लेना है। तो प्याज हमारे फ्राई हो चुके हैं और अभी हम इसमें डालेंगे प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट, जिसको हमने पहले से ही रेडी करके रखा था। और इस पेस्ट को डालने के बाद अभी हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और अभी हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 छोटा चम्मच जीरा पाउडर, 1 बड़े चम्मच धनिया पाउडर, 1 छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और 1 बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। इसको हमने कलर के लिए डाला है, अगर आपको कलर नहीं चाहिए तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और अभी हम सारे मसालों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और इसमें भी हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच चीनी और स्वाद अनुसार नमक। नमक और चीनी को सारी चीज़ों के साथ मिक्स कर लेंगे। और इनको मिक्स करने के बाद अभी हमें इसे मीडियम फ्लेम पे 2 से 3 मिनट के लिए पका लेना है। आप देख सकते हैं जो masala है उसमें से पानी पूरा सूख चुका है। और अभी हम इसमें डाल देंगे मटन फैट। मटन फैट को हमने यहाँ पर छोटे टुकड़ों में काट लिया है और आप चाहे तो मटन फैट के बिना भी इस सब्जी को बना सकते हैं, इससे भी ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो अभी हम मटन फैट को मसाले के साथ अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर हमें masala थोड़ा सूखा सूखा लग रहा है, ये नीचे लग सकता है, इसलिए हम इसमें डाल देंगे 2 से 3 चम्मच पानी ताकि masala जल ना जाए। और इसे मिक्स करने के बाद फिर से अभी हमें इसे मीडियम फ्लेम पे 2 से 3 मिनट के लिए पका लेना है, या फिर तब तक पकाना है जब तक कि मसाले में से तेल निकलकर अलग ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं मसाले में से तेल निकलकर अलग हो चुका है। और अभी हम इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए आलू और बॉईल किया हुआ kathal और इनको अच्छी तरीके से अभी हम मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे। और इसे मिक्स करने के बाद अभी हम इसमें डाल देंगे 2 कप पानी। हमें यहाँ पर ग्रेवी ज़्यादा नहीं चाहिए, इसलिए हम कम पानी डाल रहे हैं। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा पानी भी डाल सकते हैं। और अभी हम पानी को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे अभी हमें हाई फ्लेम पे एक उबाल आने तक ऐसे ही छोड़ देना है।
तो आप देख सकते हैं कि उबाल आ चुका है और अभी हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे ढककर तब तक पकाएंगे जब तक कि जो आलू और kathal है वो अच्छी तरीके से पक ना जाए। और हम ढक्कन खोल के बीच बीच में इसको चेक कर लेंगे कि सारी चीज़ें अच्छी तरीके से पके हैं कि नहीं। तो इसे पकते हुए 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और हमने बीच बीच में ढक्कन खोल के इसको थोड़ा सा चला लिया था और चेक कर लिया था। तो अभी हमारे जो आलू और kathal है वो अच्छी तरीके से पक चुके हैं। आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी से ये कट रहे हैं। और इसको थोड़ा सा मिक्स करने के बाद अभी हम इसमें डाल देंगे 1 छोटा चम्मच गरम masala पाउडर। और इसे मिक्स करने के बाद मटन फैट के साथ हमारा kathal की सब्ज़ी बनके रेडी है। आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और इसकी पिक्चर्स हमें Instagram आईडी पे ज़रूर शेयर करें। और अगर आज की ये kathal की सब्ज़ी आपको पसंद आई हो तो वीडियो के नीचे लाइक बटन क्लिक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके हमें ज़रूर से बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।